इंसान में प्रतिभा नाम की एक चीज होती है। यहां ऐसी एक शमता है जो प्रकृती के लाखों वर्षों का काम सुभा से दुपार तक कर सकती है। अगर जरूरी कोशिश की जाए, तो आप जागरूकता से ऐसा कर सकते हैं। अगर जरूरी स्थिती बनाई जाए, तो इस व्यक्ती का सफल होना तए है। बात छोटी हो या बड़ी कोई फर्क नहीं पड़ता। मनुष्य अपने हर काम में सफल होना चाहता है। जीवन में अनंत दर्वाजे मौजूद हैं। आप बहुत महनती हैं, तो आप कुछ दर्वाजे खोलेंगे। आप बुधिमान हैं, तो कई दर्वाजे खोलेंगे। पर अगर आप वागई जीवन थें, तो दर्वाजे खुद खुलेंगे। सफल होना लोगों के लिए इतना जटिल हो जाता है, कि वो सफलता क्यों चाहते हैं, ये आम तोर पर वो बिल्कुल भूल जाते हैं, और वो सफलता के सिध्धान्त बुर्णा शुरू कर देते हैं, हर तरह के सिध्धान्त, जैसे सफलता क्या होती है, क्या मैं चुटकुला सु भारत में एक आदमी था, शंकरन पिल्लाई, अच्छा ये जॉन स्मित की तरह है, उनका बेटा अमेरिका आया, जाहिर है एक भारती युवक, यानि वो एक सॉफ्ट्वेर इंजिनेर था, वो टेकसेस गया और वहां काम करने लगा, फिर उसे एक अमेरिकी महिला से प्यार हो गया, वो परिशान हो गया, क्योंकि भारत में ऐसा प्रेम अपराध है, वो परिशान हो गया, फिर उसने अपनी मा को बताया, फिर माने पिता को बताया, और पिता फट पड़े, वो उन्हें समझाने के लिए घर गया, पर बात नहीं बनी, क्योंकि भारत में कोई शादी करना चाहे, तो लोग उसके परिवार की पांच सो पुष्टे जाचते हैं वो उस व्यक्ति के वंच की शुद्धता देखते हैं, जिससे आपकी शादी होगी तो अमेरिका की एक गोरी महिला, आप उससे कैसे शादी कर सकते हैं, हम उसका वंच नहीं जानते, वो कहां से आई है, उसका वंच क्या है, दा-दा-दा-दा-दा तो वो समझा नहीं पाया और वापस आ गया, और उसे फिर से प्यार हो गया, और वो आगे बढ़ गया तब शंकरन पिल्लय अपने बेटे को त्याक कर बोले, मेरा तुमसे कोई लेना देना नहीं है, फिर साल बीते, उनका एक बेटा हुआ, और उसकी तब की तस्वीर थी, जब वो पैदा हुआ था, और पत्नी रोजाना अपने छोटे बेटे की तस्वीर फेस्बुक पर अप पोते की बात अलग होती है, धीरे धीरे, एक दो साल में उसे इस छोटे बच्चे से प्रेम हो गया, जिसे उसने देखा थक नहीं था, फिर लोग अमेरिका से उसके पास आने लगे, अरे आपने अपने पोते को नहीं देखा, ओ, आप उसे जरूर देखिए, वो आपके जी देखेगा, और उस गोरी औरत को तो बिल्कुल नहीं देखेगा, फिर वो अमेरिका गया, और उसे एक साथ साल का ओर जवान युवा लड़का मिला, वो एक फार्म में रह रहे थे, वो यहां वहां कुछ करता रहता था, उसे इस छोटे साथी से गहरा प्रेम हो गया, फिर एक दिन वो लड़का बोला, दादाजी आओ, मैं आपको तीर अंदाजी सिखाता हूँ, वो उस लड़के के साथ फार्म में गया, और वहां उसने आठ लक्ष देखे, वो सभी तीर, बिल्कुल निशाने पर थे, शंकरन पिल्ले ने ये देख कर सोचा, अरे ये मेरा पोता है, उसे भारत के सभी महान तीर अंदाज याद आ गए, अर्जुन और एकलव्य, और उसे भविश्य दिखा, ओलंपिक स्वर्ण पदक, आसमान से गिर रहे थे, फिर उसने पूछा, तुमने कहां से तीर चलाया, लड़का बोला, बीस गच से, क्या, बीस गच की दूरी से तुमने सभी तीर निशाने पर मारे हैं, तुमने ये कैसे किया, फिर लड़का बोला, दादजी मैं तीर पहले मारता हूं और फिर निशान बना देता हूं, तो सफलता से जुड़े ये सिध्धान्त, रुकावट बन सकते हैं, और मैं लगातार ऐसे लोगों के साथ रहा वो एक हद तक सफलता पा चुके हैं, पर उनका जीवन उनकी सफलता के सिध्धान्त में फिट नहीं हो रहा है, और वो ढाचा टूट रहा है, पर उने लगता है कि कुछ गलत है, कुछ गलत नहीं है, वो बस बहतर हो रहे हैं, स्थितियां उन्हें आगे बढ़हा रही हैं, पर उनके सिध्धान्त तूट रहे हैं, तो वो अपनी सफलता से दुखी हैं, आपको कई लोग ऐसी चीजों से गुजरते हुए दिखाई देंगे अगर सफलता की बात करें, तो मुझे यकीन है कि आपके पास योजनाएं होंगी कि जीवन में सफल कैसे होना है, आपकी योजना है? योजना ठीक है, योजना अच्छी होकर भी एक उल्जन हो सकती है, क्योंकि आप आग जो जानते हैं उसी से योजना बनाते हैं, योजना किसी अंजान चीज़ पर आधारित नहीं होती आपकी योजना यानी आज को बढ़ा चड़ा कर कल की कलपना करना अभी आप यहाँ एक स्थर पर हैं आपकी योजना ये होती है कि ये इतने वर्षों में दस गुना होना चाहिए या सौ गुना या लाग गुना हो जाए पर योजना यानी आज की स्थिती को बढ़ा चड़ा कर की गई कलपना शायद इसके पीछे कोई तर्क हो शायद आप उससे जुड़ी चीज़ें समझते हों पर मूल रूप से आप आज की ही बढ़ा चड़ा कर कलपना करते हैं यानी कई माइनों में वो सभी संभावनाएं खत्म हो जाती हैं जो अभी आपके अनुभव में नहीं है आपने पेंसिलवेनिया की बाढ़ के बारे में सुना? पेंसिलवेनिया में बाढ़ आती है आपको पता है? एक बार एक बड़ी बाढ़ आई और एक शहर में पानी इतना उपर उठा कि घर डूबने लगे तो दो छोटे लड़के अपने घर की छट पर चड़कर बैठे थे फिर उन्होंने अपने घर के सामने एक टोपी को उपर नीचे होते देखा एक ने पूछा वो टोपी उपर नीचे क्यों हो रही है दूसरा बोला चिंता मत करो वो मेरे पिता जी है कल उनका मेरी माँ से जगड़ा हुआ था और उन्होंने प्रण लिया था नरक या उचा पानी मैं लॉन जरूर काटूँगा तो योजनाय परिशानी बन सकती है योजनाय बनाना अच्छा है पर ज्यादा जरूर ये है कि एक उदेश्य हो अगर उदेश्य है तो योजनाय बनती जाएंगी योजनाय फेल होंगी और फिर नहीं योजनाय बनेंगी जो होनाय होगा आप एक उदेश पर टिके रहें तो बाकी चीजें उस उदेश की मदद करेंगी पर अगर आप किसी योजना पर टिके रहेंगे तो वो योजना खुद एक रुकावट बन सकती है योजना संभावना भी है योजना बना कर रखना ठीक है लेकिन आपको योजना को थोड़ी दूरी पर थाम कर रखना चाहिए आपको योजना से अपनी पहचान नहीं जोडनी चाहिए सफलता की प्रक्रिया देखिए मूल रूप से सफलता की चाह हर इंसान में होती है आप उसमें थोड़ी आग डाल कर उसे अपना जुनून बना सकते हैं लेकिन अगर ये आपके अंदर की एक जरूरत बन जाती है कि ये आपको सफल होना ही है वरना आपको बहुत दुख होगा तो फिर आप दिक्कत में पढ़ने वाले हैं एक गंभीर दिक्कत हमारे जुनून जहर बन सकते हैं अगर हम उन जुनून के सफल न होने पर नाराज होने लगें तो जहर बनने से मेरा मतलब है कि आज ये दिखाने के लिए काफी मेडिकल और वैग्यानिक सबूत हैं कि नाराज होने पर जब आप किसी चीज से गुस्सा होते हैं या चिड़चिड़े होते हैं तो आज डॉक्टर चेक कर सकते हैं हम आपका खून लेकर ये देख सकते हैं कि आप अपने सिस्टम में जहर डाल रहे हैं ये वो जहर है जो आप पीते हैं पर दूसरे के मरने के उमीद करते हैं जीवन ऐसे नहीं चलता अगर आप जहर पीएंगे तो आप मरेंगे यही ठीक है यही ठीक है है ना आप जहर पीएंगे तो आपको मरना चाहिए मैं जहर पीकर उसे मारना चाहता हूँ ऐसा नहीं होता तो ऐसी भावनाएं हमारी क्षमता को छीन लेती हैं देखिए, इनसान में प्रतिबानाम की एक चीज होती है हर इनसान में होती है वो उसे जीवन में कभी न कभी चूता है पर प्रश्न ये है कि आप उसे कितनी बार चूते हैं यही प्रश्न है आप अपने जीवन में एक बार चमके, ये काफी नहीं है, आपको हर समय चमकते रहना चाहिए, है ना, प्रतिभा क्या होती है, इसे समझने के कई तरीके हैं, पर सबसे आसान तरीका ये है, कि हम हमेशा तारकिक विचारों को ही बुद्धी मानते हैं, नहीं, तारकिक विचार शायद अगले 25 वर्षों में बेकार हो जाएगा, क्योंकि तब शायद आपका कम्प्यूटर हर तरह के तारकिक विचार पैदा करने के काबिल हो जाएगा, आप से कहीं बहतर और कहीं ज्यादा तेज, तो प्रतिभा को चूना यानि अपने अंदर मौजूद बुद्धी का दूसरा आयाम चूना, आपने नाष्टे में क्या खाया? देखिए, उन्होंने मुर्गी खाई, दुपहर होते होते, वो मुर्गी एक इनसान में बदल गई है, अगर आप चार्ल्स डाविन से पूछते, कि एक मुर्गी इनसान कितने समय में बनती है, तो वो लाखों वर् मुर्गी को इनसान में बदल रहे हैं, तो यहां एक बुद्धी और ख्रमता है, जो प्रकृती के लाखों वर्षों के काम को बस दुपर में ही कर सकती है, बस यह है कि यह बुद्धी अचेतन स्थिती में है, अगर कोशिश की जाए, तो आप हर अचेतन प्रक्रिया को एक जागरुक प्रक्रिया में बदल सकते हैं, जागरुकता में अगर इस बुद्धी की एक बुद्ध भी आपको मिल जाए, तो अचानक जीवन एक जादू की तरह चमक उठेगा, जो काम लोग मुश्किल से करते हैं, वो आपके लिए आसान होगा, अब जब मैं बुद्धी क जाएता हूँ, तो लोग हमेशा ये सोचते हैं, अगर मैं लोगों से पूछूँ कि बुद्धी कहा है, तो सभी हमेशा यही कहेंगे, है ना, वो ये या ये या ये ये या ये ये नहीं कहेंगे, पर आपके शरीर की एक कोशिका, आपके दिमाग से कहीं ज्यादा काम कर रह ये, डीने का एक अनू, एक मिनिट में इतने लाखों काम कर रहा है, कि आप कभी समझी नहीं सकते, थाया ना, तो योग में या योग विज्ञान में, हम कभी भी किसी चीज़ को मन नहीं मानते, मन जैसी कोई चीज़ नहीं होती, एक भौतिक शरीर है और एक मानसिक शरीर ह शरीर से सोचना, सीखना होगा, ये एक छोटा सा सेशन है, अभी ये बात नहीं करनी चाहिए, पर ये बताना जरूरी है, कई चीज़े हैं, जो मैं खुद एक ही समय में करता हूँ, क्योंकि कोई मुझे बताता है, अभी इस सत्र से पहले कोई कहता है, सद्गुरू इस इमा क्योंकि मेरे दिमाग में 12-14 चैनल वाकई चलते रहते हैं, सिर्फ दिमाग में ही नहीं, शरीर से भी सोचा जा सकता है, आप शरीर से सोचना सीख लें, तो कभी सिरदर्द नहीं देगा, ये सबसे अच्छी बात है, इतनी जिम्मेदारियां हैं, और कई चीज़ें एक साथ चल रही हैं, तो क्या तनाम नहीं होता? बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि आप अपने एक गहरे आयाम का इस्तिमाल कर रहे हैं, और सभी कर सकते हैं, ये आयाम सभी में हैं, शायद आपके तरक का स्थर किसी दूसरे से कम हो, सभी की तारकिक्ता अलग-अलग होती है, पर हर इ व्यक्ति ऐसी स्थिती बनाएं, कि सिस्टम के अंदर जो भी है, वो आपके लिए उपलब्ध हो, तो ऐसे व्यक्ति का सफल होना तय है. झाल